दोस्तों नमस्कार, hindikunj में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं आदिकाल या वीरगाथा काल के प्रमुख विशेषताएं प्रवृत्तियों के बारे में बात करने। यदि आप hindikunj चैनल में पहली बार आए तो यूट्यूब पर hindikunj चैनल को Subscribe कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा और साहित्य की नवीनतम जानकारी, उपयोगी जानकारी प्राप्त होती रहे। देखिए, शुरुआत करते हैं हम आदिकाल वीरगाथा काल की प्रमुख विशेषताओं के बारे में। हम सभी जानते हैं कि हिंदी साहित्य के इतिहास में संवत विक्रम संवत दस सौ पचास से लेके संवत तेरह सौ पचहत्तर के समय में लिखा गया साहित्य को आदिकालीन साहित्य के नाम से जाना जाता है। हिंदी साहित्य के प्रथम काल को सिद्धकाल, सिद्ध सामंत काल, बीज पवन काल, चारण काल आदि अनेक नामों से संबोधित किया गया जाता है। हिंदी साहित्य के प्रथम काल को आचार्य शुक्ल वीरगाथा काल कहते हैं। वीरगाथा काल का साहित्य राजनीतिक दृष्टि से पतनोन्मुख, सामाजिक दृष्टि से दीनहीन और धार्मिक दृष्टि से संकुचित है या असंतुलित है। हम इसकी कुछ विशेषताओं के बारे में बात करेंगे। जैसा वीरगाथा काल में है, पहला है आश्रयदाताओं की प्रशंसा। इस काल के कवियों ने अपने अपने आश्रयदाताओं की बढ़ा चढ़ाकर प्रशंसा की है। अपने आश्रयदाताओं को ऊंचा दिखाने के लिए और विरोधियों को नीचा दिखाना इनका परम धर्म था। इन कवियों ने अपने आश्रयदाताओं को पराजित, कायर आदि नहीं दिखाया है। स्वर्ण मुद्रा के लोभ में इन कवियों ने इन राजाओं का झूठा यशगान किया है। परिणामतः इस काल का साहित्य स्तुतिगान हो गया है। इसका अर्थ यह है कि इन कवियों ने अपने राजाओं का झूठा यशगान किया है। दूसरा है ऐतिहासिकता का अभाव। इन रचनाओं में इतिहास प्रसिद्ध चरित्र नायकों को लिया गया है, किंतु उनका वर्णन ऐतिहासिक नहीं है। इनके कार्य कलाप की तिथियां इतिहास से मेल नहीं खाती। इनमें इतिहास के अपेक्षा कल्पना की प्रधानता है। इसमें कवियों ने कल्पना और अतिरंजना का सम्मिश्रण है। तीसरा है अप्रमाणिक रचनाएं। इस काल की रचनाओं की प्रामाणिकता संदिग्ध है। भाषा शैली और विषय वस्तु की दृष्टि से कई रचनाओं में व्यापक परिवर्तन मिलता है। लगता है कि इन पुस्तकों में शताब्दियों तक लगातार परिवर्तन होने के कारण इनका वर्तमान रूप संदिग्ध बन गया है। इसके बाद है युद्धों का सजीव वर्णन। इन ग्रंथों में का मुख्य विषय युद्धों और वीरता का वर्णन है। ये युद्ध वर्णन अत्यंत सजीव है क्योंकि ये कवि राजाओं के साथ युद्ध भूमि में एक सैनिक की तरह भाग लेने वाले होते थे, इसलिए उन्होंने युद्धों का सजीव वर्णन किया है। पांचवा है संकुचित राष्ट्रीयता। इस काल की रचनाओं में राष्ट्रीयता का पूर्ण अभाव है। इस काल के कवियों ने आश्रयदाता ही उनके एकमात्र राष्ट्र थे, वही एकमात्र मालिक थे। राजाओं ने भी अपने 150 ग्रामों को ही राष्ट्र समझ रखा था। यह देश का दुर्भाग्य था। राजाओं का आपसी संघर्ष ही राष्ट्रीयता के अभाव का प्रतीक है। तो इन कवियों में संकुचित राष्ट्रीयता दृष्टिगोचर होती है। छठवां है वीर एवं श्रृंगार रस। तो इन वीर गाथाओं में वीर एवं श्रृंगार रस का अच्छा समन्वय दिखाई पड़ता है। उस समय बाल से लेकर वृद्ध तक युद्ध का उत्साह था। उस समय यह प्रचलित था दोहा कि बारह बरस लाए कुकुर जीवे और सोलह लव जिए सियार, बरस अठारह छत्री जीवे, आगे जीवन को धिक्कार। युद्धों का कारण प्राय सुंदरियाँ होती थी, अतः उनका नक्सिक वर्णन करके राजाओं के मन में प्रेम जगाया जाता था। इस समय का साहित्य श्रृंगार वासना से ऊपर नहीं उठ पाया है। सातवां है जनजीवन के चित्रण का भाव। तो इन चारण कवियों ने अपनी रचनाओं में झूठे प्रशंसा में, राजाओं की झूठी प्रशंसा में, यशगान में जनजीवन को पूर्णता भुला दिया है। आठवां है काव्य के दो रूप। तो इस काल के रचनाओं में मुक्तक और प्रबंध दो प्रकार की रचनाएँ मिलती हैं। जैन साहित्य में चरित्र साहित्य, पुराण साहित्य, राम काव्य, कृष्ण काव्य, रोमांटिक काव्य अधिक मिलते हैं। लोक साहित्य गीति शैली में लिखे गए हैं। नौवां है विविध छंदों का प्रयोग। तो छंदों की विविधता के लिए भी यह काल बहुत सर्वोपरि है। दोहा, रोला, टोतक, तोमर, गाथा, आर्या इस काल के प्रसिद्ध छंद हैं। ये छंद प्रयोग चमत्कार प्रदर्शन से युक्त हैं। दसवां है डिंगल भाषा का प्रयोग। इस काल की मुख्य भाषा डिंगल भाषा है। यह भाषा राजस्थान के उस समय की साहित्यिक भाषा थी। कुछ लोग इस भाषा को अपभ्रंश भाषा कहते हैं। जैन साहित्य पश्चिमी अपभ्रंश और सिद्ध साहित्य पूर्वी अपभ्रंश में लिखा गया है। वीर काव्य डिंगल पिंगल भाषा में लिखे गए हैं। लौकिक काव्य पिंगल और खड़ी बोली की ओर उन्मुख हैं। ग्यारहवां मुख्य बात है अंतर्विरोध। आदिकाल का साहित्य अंतर्विरोध, मतभेद और विभिन्नताओं का काल है। इसमें और पूर्व और पश्चिम का भेद है। पश्चिम का साहित्य रूढ़िगत है। इसमें राजाओं का झूठी यशोगान है, झूठी प्रशंसा है। श्रृंगारिकता रचनाओं में बोली गई है, मिथ्या नैतिकता का प्रचार किया गया है, जबकि पूर्व का साहित्य इसके विपरीत है। इसमें रूढ़ियों का विरोध है, ब्राह्मणवाद और जातिवाद पर प्रहार है। इस काल में एक ही कवि की एक ही काव्य में अंतर्विरोध खोजा जा सकता है। जैसे विद्यापति शैव भी हैं और वैष्णव भी हैं। वह भक्त के साथ साथ श्रृंगारी, श्रृंगार रस की कविताएँ भी लिखते हैं। बारहवां पॉइंट है रासो शैली की प्रधानता। आदिकाल में जीतने पर काव्य लिखे जाते हैं और उसमें अधिकांश की शैली रासक शैली है। रासक गेय रूपक को कहा जाता है। इनमें ताल लय के अनुसार नाच गान कर गाया जाता है। इसमें प्रश्नोत्तर और दो व्यक्तियों के वार्तालाप में लिखा जाता है। संदेश रासक, पृथ्वीराज रासो, कीर्तलता, बाही बलराम आदि इसी शैली का प्रयोग है। इस काल की रचनाओं में, रचना ग्रंथों में रासो शब्द जुड़ाव मिलता है। प्रकृति चित्रण। इस काल में आलंबन और उद्दीपन दोनों रूपों में प्रकृति चित्रण मिलता है। नदियाँ, पर्वत, नगर, प्रभात, संध्या आदि इन रचनाओं के में सुंदर चित्र मिलते हैं। इन चित्रों में स्वाभाविकता का प्राय जगह हर जगह अभाव मिलता है।
लेकिन इतनी सारी बातें होने के बावजूद भी, प्रामाणिकता संदिग्ध होते हुए भी आदिकाल के साहित्य को महत्व को नहीं भुलाया जा सकता। तो आपकी परीक्षा की दृष्टि से यदि हम मेन मेन पॉइंट की बात करें कि आदिकाल में प्रमुख विशेषताएं क्या हैं, तो पहले आश्रयदाताओं का झूठा या सुगान, ऐतिहासिकता का भाव, अप्रमाणिक रचनाएं, युद्धों का सजीव वर्णन, पांचवा है संकुचित राष्ट्रीयता, वीर एवं श्रृंगार रस, जनजीवन के चित्रण का भाव, काव्य के दो रूप, विविध छंदों का प्रयोग, डिंगल भाषा का प्रयोग और काव्य में अंतर्विरोध, रासो शैली की प्रधानता, प्रकृति चित्रण आदि मुख्य विषय हैं। तो इस प्रकार आप अपनी परीक्षा में लिख सकते हैं कि आदिकाल या वीरगाथा काल के प्रमुख विशेषताएं और प्रवृत्तियां कौन-कौन सी हैं। यदि आपको यह लेख लिखित रूप में चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जहां पर जाकर आप यह लेख लिखित रूप में प्राप्त कर सकते हैं। साथ साथ अपने विषय अध्ययन से संबंधित यदि आपको और अधिक नोट्स चाहिए तो आप hindikunj.com को विजिट करें, वहां आपके लिए उपयोगी अध्ययन सामग्री उपलब्ध कराई गई है। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। धन्यवाद।